इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप OSP quick panel script से एक प्रोफेशनल तरीके से SMM panel website create कर सकते हैं, साथ ही साथ कैसे इसको सेटअप करना है एंड गूगल पे रन करना है वो भी मैं आपको बताने वाला हूं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा स्क्रिप्ट है, इसका और भी डेमो मैं आपको आगे दिखाऊंगा। उससे पहले अगर आप इस चैनल पर पहली बार आ रहे हैं, इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक भी जरूर कर देना। तो सबसे पहले आपको SMM panel create करने के लिए एक डोमेन नेम एंड एक वेब होस्टिंग की जरूरत होती है। इसके बारे में अगर आपको नहीं पता है तो मेरी पुरानी वीडियोस को आप चेकआउट कर सकते हो, तो आपको बहुत सारा हेल्प मिल जाएगा अबाउट डोमेन एंड होस्टिंग के बारे में। तो यहाँ पे हम ग्रोथ कार्ट डॉट इन सबसे पहले परचेस कर लेंगे, बहुत ही प्यारा डोमेन है जो कि अवेलेबल है, तो हम यहाँ पे परचेस कर लेते हैं। एंड यहाँ पे आपका जो भी ऑप्शन मांगता है फ्री या ईमेल के लिए, तो उसको आपको डिसलेक्ट कर देना है, सिंपली आपको सिंगल डोमेन को ही परचेस करना है। तो यहाँ पे आपको अकाउंट क्रिएट कर लेना है, आप डायरेक्टली गूगल से लॉगिन करके पेमेंट कर दीजिए। एंड यहाँ पे आपको एक वेब होस्टिंग खरीद लेना है जिसमें हम अपने स्क्रिप्ट को इंस्टॉल करेंगे। तो वेब होस्टिंग के लिए अब बहुत सारे वेब होस्टिंग आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे ड्यूलक्स वाला मैं रिकमेंडेड करूंगा, थोड़ा कॉस्टली है, लेकिन एज अ बिगिनर अगर आप स्टार्टअप कर रहे हो, एक दो महीने आप इसमें आराम से रन कर सकते हो, तो आप स्टार्टर प्लान को लेके कंटिन्यू कर सकते हैं। यहाँ पे आप इसको मंथली बेस पे खरीद सकते हैं, तो ज्यादा पेमेंट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी स्टार्टिंग में। तो वन नाइनटी नाइन रुपीज समथिंग में आपको वेब होस्टिंग भी यहाँ पे मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपका होस्टिंग खरीदने के बाद और डोमेन खरीदने के बाद आपको सेटअप का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो आपको सिंपली सेटअप में क्लिक कर देना है एंड यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो न्यू और एक्साइटिंग वेबसाइट में तो यहाँ पे आपको सबसे पहला वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है एंड यहाँ पे आपको डोमेन नेम पूछा जाएगा। तो आपका जो डोमेन नेम आपने परचेस किया है सिंपली उसको यहाँ पे टाइप कर दीजिए। तो आपका जो डोमेन नेम का नेम सर्वर वगैरह है वो सारा कुछ गोडैडी ऑटोमेटिकली सेटअप कर देगा, तो आपको डीएनएस में कोई भी काम नहीं करना होगा। यहाँ पे आपको चूज अ डेटा सेंटर में North America, Europe and Asia देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे रिकमेंडेड एशिया है तो एशिया को ही सिलेक्ट करें। क्रिएट अ वर्डप्रेस वेबसाइट, तो इसको नो थैंक्स कर दें, तो आपका जो भी वर्डप्रेस सॉफ्टवेयर है वो इंस्टॉल उसमें ऑटोमेटिकली नहीं होगा। तो इसके बाद ये थोड़ा सा समय लेता है एंड आपका जो होस्टिंग एंड डोमेन है वो कनेक्ट होकर सेटअप हो जाता है गोडैडी की तरफ से। इसके बाद आप सिंपली आपके होस्टिंग में मैनेज में क्लिक करके कुछ इस तरीके के पेज में आ सकते हैं एंड यहाँ पे आप डोमेन भी देख सकते हैं, जो डोमेन नेम है future home something quite cool. तो अभी हमारा जो डोमेन है वो होस्टिंग से कनेक्ट हो चुका है, इसलिए हमको ये डिफॉल्ट पेज देखने को मिल रहा है। तो अभी यहाँ पे हमको सबसे पहले इंस्टॉल करने के लिए स्क्रिप्ट परचेस करना होगा और मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आपको वो स्क्रिप्ट परचेस करना है एंड कैसे आपको सेटअप करना है। तो अब हम खरीदते हैं स्क्रिप्ट को। तो स्क्रिप्ट खरीदने के लिए on S M M panel dot in में आ जाना है। तो सबसे पहले मैं आपको डेमो दिखाऊंगा, इसका USER DEMO एंड इसका ADMIN DEMO. तो यहाँ पे हम सिंपली आके क्विक पैनल के यूजर में यहाँ पे आप देख सकते हो टू ट्रिपल नाइन इसका स्क्रिप्ट का प्राइस है, लेकिन ये भी लिमिटेड है क्योंकि ये ऑफर चल रहा है, तो आप ले सकते हो जल्दी से जल्दी। इसके बाद इसका प्राइस बहुत ही हाई होने वाला है, तो जल्दी से जल्दी आके परचेस कर लेना। तो ये डिजाइन आप देख सकते हो बहुत ही अच्छा है, चाहे आप मोबाइल से देखो चाहे आप इसको पीसी से देखो, बहुत ही प्यारा लुक दिया गया है और बहुत ही ईजी लुक दिया गया है ताकि आपके क्लाइंट्स को समझने में बहुत आसानी हो एंड ज्यादा से ज्यादा सेल्स हो, ज्यादा से ज्यादा अकाउंट क्रिएट हो। तो यहाँ पे मैं आपको एडमिन का और यूजर का इंटरफेस भी दिखाऊंगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पे एक यूजर अकाउंट लॉगिन कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो न्यू ऑर्डर पेज जो है कुछ इस तरीके का इंटरफेस है।
अगर आप देखना चाहते हो तो simply S M M panel dot on S M M panel dot in इस डोमेन पे जा सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में, तो आप खुद भी अपने मोबाइल या पीसी से डायरेक्टली इसका डेमो देख सकते हैं। तो जो एडमिन का डेमो है वो भी मैं आपको आगे दिखाता हूं। उससे पहले इसमें जितने भी ऑप्शंस हैं मैं फटाफट आपको एक्सप्लेन कर देता हूं। यहाँ पे न्यू ऑर्डर पेज है जिसमें से आपके क्लाइंट न्यू ऑर्डर करेंगे, आपके जो भी सर्विसेज होंगे उसके। यहाँ पे एक अलर्ट दिया है ताकि आपके क्लाइंट अगर जो भी नए क्लाइंट आते हैं या उसका बैलेंस लो होता है दस रुपए से तो उनको वो अलर्ट शो कर देगा, वहां से वो डायरेक्टली फंड ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे सारे के सारे पेमेंट मेथड्स ऑप्शन दिए गए हैं, पेटीएम क्यूआर दिया गया है, रेज़रपे दिया गया है और पेटीएम ऑटो भी है एंड साथ ही साथ परफेक्ट मनी भी अवेलेबल है। यहाँ पे आप देख सकते हो सर्विसेज पेज है, उसके बाद यहाँ पे ऑर्डर्स पेज है, यहाँ पे रिफिल बटन भी अवेलेबल होता है जब भी रिफिल होता है सर्विस। यहाँ पे आपको ऑटो ऑर्डर, ड्रिफ्ट ऑर्डर, उसके बाद एड फंड्स आपको दिखा दिया। ट्रांजैक्शंस ऑप्शन आपको इसमें मिल जाता है जिसमें कि आपके जो भी क्लाइंट्स के ट्रांजैक्शंस होंगे वो शो करेंगे। चाइल्ड पैनल ऑप्शन आपको मिल जाता है जिससे कि आप अपने और भी पैनल को ग्रो कर सकते हैं अपने खुद के चाइल्ड पैनल सेल करके। यहाँ पे API option and support ticket option आपको देखने को मिल जाएगा। सपोर्ट टिकट भी बहुत ईजी बनाया गया है ताकि आपके क्लाइंट एकदम ईजी तरीके से आपसे कॉन्टैक्ट कर पाए। एंड उसके बाद यहाँ पे टर्म्स ऑप्शन है, टर्म्स भी पहले से इसमें डले हुए हैं, सिर्फ आपको नेम चेंज करना होगा। मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको ये सारा कुछ करना है। उससे पहले हम देखेंगे कि एडमिन पैनल में हमको क्या-क्या मिलता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो एडमिन का एकदम सिंपल लुक है, एकदम कोई भी आपको ज़्यादा कलरफुल या ज़्यादा डिज़ाइन देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो मेंबर्स का ऑप्शन है जिसमें आपको सारी की सारी इनकी डिटेल्स देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे इनका जो स्टेटस है वो भी आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको यूज़र का मेल और जो ईमेल नंबर है वो सारे कुछ आपको देखने को मिल जाएंगे, तो इससे आप ईमेल मार्केटिंग वगैरह भी कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे orders page, refill page, services page, services page में आपको इंपोर्ट ऑप्शन मिल जाता है जिसका भी आप एपीआई कनेक्ट करते हो वो एपीआई यहाँ पे शो करता है एंड यहाँ से आप उसकी सारी की सारी सर्विस कलेक्ट कर सकते हो वन क्लिक में। एंड साथ ही साथ इसमें डिस्क्रिप्शन भी फैच होता है तो टेंशन की कोई बात नहीं है, लेकिन डिस्क्रिप्शन आपको जो अलाउ करता है सिर्फ उसी का कॉपी कर सकते हैं। यहाँ पे फाइनेंशियल ऑप्शन में आपको online payments, payment notifications and यहाँ पे आपको कूपन कोड का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है। कूपन कोड एक बहुत अच्छा फीचर है, अगर आप प्रमोशनल ज़्यादातर प्रमोट करना चाहते हो आपके पैनल को या क्लाइंट्स को थोड़ा अमाउंट देना चाहते हो टेस्टिंग के लिए तो आप कूपन कोड क्रिएट कर सकते हो। तो यहाँ पे आप कोई भी welcome five बोल के भी बना सकते हो या आपके मन में जो भी कूपन कोड आता है रैंडमली वो आप डाल सकते हो एंड यहाँ पे आप अपने क्लाइंट्स को कूपन कोड भी प्रमोट कर सकते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कूपन कोड के बाद हम आ जाते हैं, तो कूपन कोड के बाद यहाँ पे आपको स्टेटिक्स मिल जाता है। स्टेटिक्स बहुत अच्छा फीचर है इसमें, जिसमें आपको सारा का सारा ऑर्डर्स का डिटेल्स हो गया, जो भी आपका प्रॉफिट का डिटेल हो गया, पेमेंट्स का डिटेल हो गया, वो सारा कुछ इसमें आपको देखने को मिल जाएगा। इसमें आपका जो भी प्रॉफिट होता है date wise and month wise पूरा आपको शो करता है, कितना अमाउंट आया है, कितने ऑर्डर्स आए हैं, वो सारे के सारे आपको देखने को यहाँ पे मिल जाएगा एकदम कैलेंडर वाइज। ठीक है, तो इसको आप बिल्कुल देख लेना, बहुत ही अच्छा है और बहुत ही आसान है समझने में। यहाँ पे सपोर्ट टिकट का ऑप्शन आपको मिल जाता है जिसमें आप रिप्लाई करते हैं। प्लस अगर आप कोई अकाउंट या कोई ऐसा डिटेल है जो कि क्लाइंट को सेंड करना चाहते हैं खुद भी, तो यहाँ पे आप क्लाइंट को सिंगल सपोर्ट टिकट भी क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पे सपोर्ट टिकट का ऑप्शन बहुत ही प्यारा दिया गया है ताकि आप जल्दी से जल्दी क्लाइंट्स के साथ इंटरेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे आप सपोर्ट टिकट को भी मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ। यहाँ पे आपको क्लोज वगैरह सब कुछ ऑप्शन दिया गया है, तो इसको भी आप ज़रूर चेकआउट करना। यहाँ पे आपको सेटिंग्स का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इसमें आप सारी की सारी वेबसाइट की सेटिंग्स को कर सकते हैं, एसईओ कर सकते हैं, इसके पेज के जो सेटिंग्स है वो कर सकते हैं। यहाँ पे पेमेंट मेथड्स भी जो भी अवेलेबल है उसकी सेटिंग्स आप कर सकते हो। रोजोर पे, Paytm Q R, Paytm auto, perfect money, ये सारे कुछ अवेलेबल है। यहाँ पे पेटीएम जो बोनस वाला ऑप्शन होता है वो भी अवेलेबल है। अगर आप चाहो तो आपके क्लाइंट को एड फंड में बोनस दे सकते हो, चाहे वो कोई सा भी पेमेंट मेथड हो। यहाँ पे आप उसका अमाउंट डाल सकते हो, कितने अमाउंट में कितना परसेंट बोनस मिलेगा। तो बहुत ही अच्छा फ्यूचर है। इसमें से आपके क्लाइंट्स और भी आपके लॉयल हो जाते हैं और उनको थोड़ा बैलेंस मिलता है इससे, तो और भी वो खुश हो जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आपको बहुत सारे एक्स्ट्रा फीचर्स मिलते हैं जो कि आपको नॉर्मली कोई नहीं देता है। यहाँ पे आपको एडवांस से एडवांस API Provider आप कनेक्ट कर सकते हैं, कोई भी API Provider कनेक्ट करें, उसका डिस्क्रिप्शन अगर वो अलाउ करते हैं तो डिस्क्रिप्शन भी वहाँ पे आपका आएगा। यहाँ पे आपको क्रॉन जॉब्स का ऑप्शन मिल जाता है, जो भी रिकमेंडेड क्रॉन जॉब्स होते हैं वो भी आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूं कि कैसे आपको स्क्रिप्ट को परचेस करके डाउनलोड करना है। तो सबसे पहले आपको on S M M panel dot in में चले जाना है एंड यहाँ पे आपको बाय now में क्लिक कर देना है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो आपको अकाउंट क्रिएट करने के लिए बोलता है load funds and place your order. तो यहाँ पे सबसे पहले हमको एक अकाउंट क्रिएट कर लेना है। अकाउंट क्रिएट करने के लिए जो भी डिटेल्स आपको मांगे जाते हैं उसको सबमिट करने के बाद क्रिएट अकाउंट में क्लिक कर दीजिए। एंड यहाँ पे आपका जो भी अकाउंट है उसको सिंपली लॉग इन कर लीजिए। लॉग इन करने के बाद जो प्रोडक्ट है उसमें आ जाइए। तो यहाँ पे हमारा क्विक पैनल का जो प्रोडक्ट है यहाँ पे आप देख सकते हो सिंपली फीचर्स इसके जो भी हैं इसको आप अच्छे से रीड कर लेना, उसके बाद आप परचेस करना। यहाँ पे आप देख सकते हो जो भी ऑर्डर है आप सिंपली यहीं से करके यहाँ पे ही डाउनलोड कर सकते हो। कैसे डाउनलोड करना है वो भी मैं आपको बताता हूँ। उससे पहले हमको फंड ऐड करना होगा। सिंपली फंड ऐड करने के लिए यहाँ पे आप ऐड फंड में क्लिक करके जो भी अमाउंट आपको ऐड करना है वो डाल के यहाँ पे ऐड फंड्स में क्लिक कर सकते हो। ये स्क्रिप्ट हमको टू ट्रिपल नाइन में मिल रही है तो हमने थ्री थाउजेंड ऐड कर लिया है। यहाँ पे आपको न्यू ऑर्डर में आना है एंड व्यू करना है क्विक पैनल को एंड नीचे आ जाना है। यहाँ पे आप देख सकते हो आपका जो डोमेन नेम का स्पेस है, सिंपली आपको एकदम करेक्टली डोमेन नेम डालना है। कोई भी गलत डालते हो तो इंस्टॉलेशन में डिले हो सकता है या कोई भी एरर आपको फेस हो सकता है, तो डोमेन एकदम करेक्टली डालना एंड सबमिट ऑर्डर करते ही आप यहाँ पे देख सकते हो हमारा अमाउंट कट हो चुका है, एक रुपये बचा हुआ है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा जो डोमेन नेम के सामने डाउनलोड बटन आ चुका है एंड यहाँ पे हमारा फाइल भी डाउनलोड हो चुका है। तो बहुत ही आसान है, आप तुरंत ही पेमेंट करके डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पे हम इसको मिनिमाइज कर देते हैं ताकि आपको इंस्टॉलेशन प्रोसेस और अच्छे से समझ में आ जाए। तो ये आपका सी पैनल लॉगिन करना होगा सबसे पहले, तो गो डैडी लॉगिन कर लेना एंड ये जो फाइल है इसको हम इंस्टॉल कैसे करते हैं वो भी मैं आपको आगे बताता हूँ। तो सिंपली आपको सबसे पहले सी पैनल लॉगिन कर लेना है और यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे आपको इसको कट कर देना, सिंपली इसको कट कर दिया।
एंड यहाँ पे आपका जो एसएसएल सर्टिफिकेट है वो इंस्टॉल नहीं होता है, गोडैडी पे इंस्टेंटली नहीं देते उन लोग और उसके लिए पैसा लगता है, ठीक है। तो आप इसको कैसे फ्री में कर सकते हो वो भी मैंने ऑलरेडी वीडियोस में बताए हैं, फिर भी मैं आपको आगे इस वीडियो में ही बताऊंगा कि कैसे एसएसएल लगाना है। तो सबसे पहले आपको सी पैनल में आने के बाद आपको फाइल मैनेजर में आ जाना है एंड सेटिंग्स में क्लिक करके डॉट फाइल्स, हिडन फाइल्स जो होती हैं उसको ऑन कर देना है ताकि जो भी हिडन फाइल्स हैं वो आपको यहाँ पे शो हो जाएँ, ठीक है। तो पब्लिक एचटीएमएल के अंदर आपको बाय डिफॉल्ट बहुत सारी फाइल्स देखने को मिल जाएंगी, तो इसको आपको डिलीट करना होगा सिलेक्ट ऑल करके। सिंपली हम इसको डिलीट कर देते हैं। डिलीट करने के बाद इसको रिफ्रेश करते हैं हमारे डोमेन को, तो आप देख सकते हो यहाँ पे सारी की सारी उनकी फाइल्स जो डिफॉल्ट थी वो रिमूव हो चुकी हैं। अभी ये फॉरवर्ड इन आ चुका है, मतलब कि अब हम अपना स्क्रिप्ट जो है यहाँ पे अपलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं। तो सिंपली आपको पब्लिक एचटीएमएल में ही अपलोड करना है एंड जैसे जैसे स्टेप्स मैं आपको बता रहा हूँ उसको अच्छे से फॉलो करना है ताकि आपका कोई भी मिस्टेक ना हो। बहुत ही ईजी है इसको इंस्टॉल करना। सिंपली आपका फाइल अपलोड होने के बाद पब्लिक एचटीएमएल में इसको एक्सट्रैक्ट कर देना है। एक्सट्रैक्ट करने के बाद आपको database upload, readme installation and यहाँ पे जो जिप फाइल आपने अपलोड की है वो शो होगा। तो यहाँ पे आपको इंस्टॉलेशन टेक्स्ट ऑलरेडी दिया हुआ है, इसमें by default user name and admin का पासवर्ड भी दिया हुआ है, तो ये आपका यूज़ होगा। बाकी मैं आपको वीडियो में आगे बता ही रहा हूँ कि कैसे आपको इसको इंस्टॉलेशन करना है। तो ये सारी की सारी आप यहाँ पे डिटेल्स चेकआउट कर सकते हो अगर आपको टेक्स्ट को रीड करके इंस्टॉल करना है या कोई प्रॉब्लम आती है तो। तो यहाँ पे अभी फिलहाल हमको इसकी ज़रूरत नहीं है, ना ही जिप फाइल की, क्योंकि हमने जो भी एक्सट्रैक्ट करना था वो कर लिया। इसको सिंपली डिलीट कर देते हैं and upload and database option है, तो डेटाबेस में आपको जाना है। पहले मैं आपको अपलोड दिखाता हूँ। ये सारी फाइल्स को आपको बाहर करना है। सबसे पहले आप डेटाबेस में जाएं एंड डेटाबेस में जो एसक्यूएल फाइल है इसको डाउनलोड कर लें। इसके बाद आपको इसका भी कोई काम नहीं है, जो आपने डाउनलोड कर लिया इसको बैक कर दें एंड डेटाबेस का फोल्डर जो है इसको भी डिलीट कर देते हैं क्योंकि यहाँ पे इसका कोई काम नहीं है। अभी आपका जो अपलोड फोल्डर है इसके अंदर जितनी भी फाइल्स हैं वो सारी की सारी सिलेक्ट कर लेना है। याद रखना है डॉट एच टी एक्सेस भी यहाँ पे हो ताकि आपको एरर ना आए, ठीक है। तो यहाँ शो हिडन फोल्डर्स आप कर देना तो आपको dot H T access file भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। अब इसको आपको सिंपली मूव कर देना है पब्लिक एच टी एम एल में, सेम इसी तरीके से। तो यहाँ पे हमने डाल दिया है ओके एंड यहाँ पे मूव। तो यहाँ पे आपकी जो भी फाइल्स है वो मूव हो चुकी हैं पब्लिक एच टी एम एल में। अभी आपको अपलोड के फोल्डर को भी डिलीट कर देना है, कोई काम नहीं है इसका। ओके, सो यहाँ पे हमारी जो भी फाइल्स थी वो एकदम हमने करेक्टली यहाँ पे डाल दी हैं पब्लिक एच टी एम एल में। अभी आपको जाना है ऐप के अंदर, उससे पहले आपको एक डेटाबेस क्रिएट करना है एंड उसमें इस डेटाबेस को इंपोर्ट करना है, ठीक है। तो आपको इसको करने के लिए simply my S Q L database wizard में जाना है, यहाँ पे आपके सी पैनल में, एंड यहाँ पे आपको जो डेटाबेस है उसका यूज़र नेम, उसका पासवर्ड और उसका नेम जो होता है डेटाबेस का वो सारा कुछ आपको यहाँ पे डालना है। तो यहाँ पे हम अपने डोमेन नेम से ही बना लेंगे। यहाँ पे हम डाल देते हैं ग्रोथ कार्ट, ओके, एंड इसी को कॉपी करके रखते हैं ताकि हम नेक्स्ट में भी डाल पाए। तो यूज़र नेम भी सेम डालेंगे एंड पासवर्ड भी आप अच्छा सा बना लेना। फिलहाल मैं सिंपल डाल रहा हूँ, उसमें सेम नेम डाल के ही at the rate hashtag dollar. Okay, यहाँ पे क्रिएट यूज़र।
हम क्रिएट कर लेंगे। एंड सेकंड में आपको यहाँ पे ऑल प्रिविलाइजर्स में क्लिक कर देना है, जो भी इसके परमिशंस है वो सारे के सारे सिलेक्ट कर लेना है, कोई भी इसमें से मिस नहीं करना है, ठीक है। इसको करने के बाद सिंपली आप यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप में क्लिक कर देना है, तो आपका जो डेटाबेस है वो क्रिएट हो जाएगा। अभी आपको यहाँ पे सी पैनल का लोगो दिख रहा है लेफ्ट साइड में टॉप में, तो आपको सिंपली सी पैनल में क्लिक करना है। जाके हम जाएंगे यहाँ पे सी पैनल में एंड यहाँ पे जाने के बाद आपको P H P my admin का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इसमें जाना है एंड जो डेटाबेस हमने डाउनलोड किया है उसको अपलोड करना होगा, ठीक है। तो इसको अपलोड करने के लिए simply P H P my admin में आने के बाद आपका जो डेटाबेस अभी रिसेंटली क्रिएट किया गया है उस डेटाबेस को आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे हमारा ये डेटाबेस इसको सिलेक्ट किया एंड आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा यहाँ पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो नो टेबल फाउंड वगैरह लिखा हुआ है, तो यही होना चाहिए, इस डेटाबेस के अंदर ही आप आना एंड यहाँ पे इंपोर्ट में क्लिक करना है। इंपोर्ट में क्लिक करते ही आपको ये फाइल अपलोड का ऑप्शन मिल जाएगा। आपका जो एसक्यूएल फाइल आपने डाउनलोड किया है उसको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे हम सिलेक्ट कर लेंगे, यहाँ पे हमारा सिलेक्ट हो चुका है एंड इस फाइल को अपलोड कर देंगे। तो इसको कट कर देते हैं एंड गो। तो हमारा जो एसक्यूएल फाइल है वो भी हमने यहाँ पे इंपोर्ट कर दिया है। अब आपको इधर पे कोई भी काम नहीं है, कोई भी एक्स्ट्रा छेड़खानी नहीं करनी है आपको। यहाँ पे आप अगर कोई छेड़खानी करते हो तो बहुत सारी मुसीबत आ सकती है आपकी वेबसाइट पे। तो डेटाबेस इंपोर्ट हो गया, अब आपको यहाँ पे सिंपली बैक कर देना है। बैक करने के बाद अब यहाँ पे आपको आपका जो फाइल है, यहाँ पे फाइल मैनेजर है, इसके अंदर आना है एंड यहाँ पे आपका जो, अ, पब्लिक एच टी एम एल के अंदर ऐप का जो फोल्डर है इसमें डबल क्लिक करके अंदर चले आना है। यहाँ पे आपको config dot P H P देखने को मिल जाएगा, इसको एडिट करना है। यहाँ पे आपको domain name, database user, database password और डेटाबेस नेम जो है वो डाल देना है। तो इसको रिप्लेस कर देंगे हम डोमेन नेम को। सबसे पहले करेक्टली आप अपने डोमेन नेम को डालना, नहीं तो ये गलत रिडायरेक्ट हो जाएगा दूसरे डोमेन पे अगर आप डाल देते हो तो। तो सिंपली इसको अच्छे से डाल देना, जो भी डोमेन नेम है उसको ज़्यादा है तो राइट डाउन करके रखना, देन कॉपी पेस्ट करना। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो नेम होस्ट, होस्ट ऑलरेडी डला हुआ है। यहाँ पे जो भी स्टार लगे हुए हैं टेन टेन स्टार लगे हुए हैं, सिंपली हम स्टार्स को रिमूव कर देंगे यहाँ से। एंड यहाँ पे जो हमारा यूज़र नेम है वो डालेंगे, सेम इधर पे भी यूज़र डालेंगे, डेटाबेस का नेम डाल दिया, यूज़र डाल दिया एंड यहाँ पे पासवर्ड, तो सेम ही हमने पासवर्ड डाला था, at the rate hashtag dollar लगा दिया था। आप ज़रूर इसको सिक्योर करना, मैं सिर्फ इंस्टॉलेशन में आपको ये इजी बना के दिखा रहा हूँ जो भी पासवर्ड है, बाकी आप लोग आपका पासवर्ड एकदम मजबूत बनाना ताकि कोई भी हैकर्स इसमें अटैक ना कर पाएँ। तो यहाँ पे हम सिंपली इसको सेव कर देंगे एंड यहाँ पे हम अपने वेबसाइट को रिफ्रेश करेंगे एंड यहाँ पे आप देख सकते हो आपको एसएसएल का एरर ज़रूर दिखाएगा अगर आपने एसएसएल नहीं लगाया तो। गोडैडी का होस्टिंग अगर आप यूज़ करो तो ज़रूर आएगा। तो इसको कैसे सेटअप करना है वो भी मैं आपको आगे बताता हूँ। अभी फिलहाल हम इसको एडवांस में क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे कंटिन्यू टू अनसेफ में क्लिक करेंगे ताकि हम देख पाएँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये भी एरर एक आएगा आपको नॉट फाउंड का। तो ये एरर आ रहा है हमारे पीएचपी से। तो पीएचपी का जो एरर है वो dot H T X S file जो मैंने आपको बताया उसमें एक एरर आ जाता है, ऑटोमेटिकली जनरेट हो जाता है। तो आपको उसको रिमूव करना होगा। कैसे रिमूव करना मैं आपको बताता हूँ। कॉन्फिग का काम हो गया रिमूव, ओके। एंड इसको बैक करना है आपको। यहाँ पे आप देख सकते हो पब्लिक एच टी एम एल के अंदर dot H T X S file, तो इसको आपको सिंपली क्लिक करके एडिट कर लेना है।
एडिट में क्लिक करते ही आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा। तो ये हैशटैग से स्टार्ट है एंड ये जो एंड है इसका सिंपली आपको डू नॉट एडिट वाला था तो इसको रिमूव कर देना है यहाँ से यहाँ तक, जहाँ तक मैं इस वीडियो में दिखा रहा हूँ। इसी इतना ही करना, नहीं तो और भी एरर्स आ सकते हैं, ठीक है। तो इसको सिंपली सेव कर देते हैं एंड यहाँ पर हम इसको रिफ्रेश करेंगे अपने डोमेन को एंड देख सकते हो हमारा जो साइट है वो एकदम प्रॉपरली यहाँ पे दिखा रहा है, कोई भी एरर अभी तक नहीं आया है, ठीक है। जो भी एरर्स थे वो मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में ही पूरा दिखा दिया किस तरीके से आपको सॉल्व करना है। अभी आपका जो default user name and password दिया गया है एडमिन का, उसको आपको सिंपली यूज़र में ही लॉगिन कर लेना है, या तो आप स्लैश एडमिन डाल के डायरेक्टली इसको लॉगिन कर सकते हो। तो ये हमारा यूज़र पैनल खुल गया, ठीक है। आप यूज़र पैनल का इंटरफेस देख सकते हो। ये सब मैंने आपको पहले ही दिखा दिया कि किस तरीके का ये इंटरफेस है। अभी हम डायरेक्टली चले जाते हैं हमारे एडमिन पैनल में, तो यहाँ पे हम स्लैश एडमिन लिख देंगे। तो आप देख सकते हो हमने बहुत ही इजी तरीके से इसको इंस्टॉल कर लिया है। सेम इंटरफेस जो भी आपको मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में दिखाया, जो भी हमारे डेमो में था, वही चीज़ आपको यहाँ पे सेम टू सेम मिलनी है। कोई भी आपको प्रॉब्लम होता है या कोई भी आपको दिक्कत आती है इंस्टॉलेशन में, आप सपोर्ट टिकट क्रिएट कर सकते हो ऑन SMM Panel में, तो वो आपको ज़रूर हेल्प करेंगे। वहाँ पे आपको इंस्टॉलेशन फ्री है, तो आपको इंस्टॉल नहीं करना आता है तो वो ज़रूर आपके लिए करके देंगे सारा कुछ सेटअप। तो आप उनसे कॉन्टैक्ट ज़रूर कीजिए सपोर्ट टिकट के ज़रिए। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो जो भी पब्लिक एच में हमारा काम था वो कंप्लीट हो चुका है। अभी हम जो है इसका सेटिंग वगैरह करेंगे। कैसे सेटिंग करना है वो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे जो भी आपको ऑप्शंस वगैरह दिए गए हैं, ये जैसे पेमेंट नोटिफिकेशंस, यहाँ पे पेंडिंग सपोर्ट रिक्वेस्ट, ये सारा कुछ ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल जाएगा डैशबोर्ड में, ठीक है। अभी आपको क्या करना है, आपको इसको क्लाउडफ्लेयर से एसएसएल लगाना है। तो जो भी इंस्टॉलेशन था वो हमारा कंप्लीट हो गया। अब हम क्लाउडफ्लेयर में विजिट कर चुके हैं एंड यहाँ पे हमको साइन अप कर लेना है, एक अकाउंट क्रिएट कर लेना है ताकि हम यहाँ से फ्री में एसएसएल लगा पाएँ, ठीक है। तो आप भी सिंपली एक ईमेल एंड पासवर्ड डाल के आपका अकाउंट क्रिएट कर लेना क्लाउडफ्लेयर में। इसका ऑलरेडी मैंने वीडियो बना रखा है, लेकिन ये वीडियो मैं सिंगल बना रहा हूँ इसलिए इसमें आपको सारा कुछ मैं दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो डोमेन नेम डाल देना सिंपली आपको एंड ऐड साइड में क्लिक करना है, तो आपका जो साइट है वो ऐड हो जाएगा। एंड यहाँ पे आपको कुछ पैकेजेस दिखाए जाएंगे बीस डॉलर दो सौ डॉलर के, तो इनको तो लेना नहीं है हमको। सिंपली ज़ीरो डॉलर वाला जो है इसको सिलेक्ट करके कंटिन्यू करना है, क्योंकि हमको सिर्फ इसका सिक्योरिटी एंड एसएसएल यूज़ करना है। इन फ्यूचर अगर आपका अच्छा खासा प्रॉफिट होता है तब आप इसके बारे में सोच सकते हो पेड वाला, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आपको ये सारी की सारी जो डीएनएस रिकॉर्ड्स हैं वो कॉपी कर लेता है एंड इसमें आपको कुछ नेम सर्वर्स मिलेंगे, उसको आपको गोडैडी में जाके अपडेट करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो दो नेम सर्वर्स हमको यहाँ पे मिले, तो इसको कॉपी कर लेते हैं। एंड गोडैडी में आने के बाद आपका जो डोमेन नेम है उसके सामने डीएनएस का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इसमें क्लिक करते ही कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको नेम सर्वर्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। नेम सर्वर में आपको चेंज में क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कि आप चेंज सीरियसली करना चाहते हैं या नहीं, तो वो भी एरर टाइप का लगता है, तो उसमें घबराने की जरूरत नहीं है। इसमें आप क्लिक करोगे एंड यहाँ पे आप डालोगे name server first and name server second वाला भी हम डाल देंगे। ओके डन। तो यहाँ पे आपको सेव कर देना है, सेव हो गया। एंड ये जो आपको एरर दिखाता है मैंने आपको बताया, तो इसमें कोई भी इशू नहीं है, आप इसको यस कर दें एंड कंटिन्यू कर दें।
तो आपका जो डोमेन नेम का नेम सर्वर है वो अब अपडेट हो चुका है क्लाउडफ्लेयर के साथ, ठीक है। तो ये थोड़ा समय लगता है, तुरंत ही आपको एसएसएल सर्टिफिकेट वहाँ पे नहीं शो करने लगता है, थोड़ा सा टाइम लगेगा। आप दूसरे किसी के मोबाइल या इंटरनेट से चेक करना तो आपको वो देखने को मिल जाएगा कि आपका एसएसएल लगा है कि नहीं। अगर आपका नेम सर्वर चेक करना है कि आपके डोमेन नेम में लगा है कि नहीं, तो into D N S dot com slash आपका डोमेन नेम डाल के आप डायरेक्टली आपके नेम सर्वर्स भी चेक कर सकते हो। तो अभी फ़िलहाल इसमें अपडेट नहीं हुआ है, तो ये अपडेट होने में थोड़ा समय लगेगा। देन जो आपका जो एसएसएल है वो शो करने लगेगा आपके वेबसाइट पर। तो अभी हम इसको simply done and check check करेंगे, तो यहाँ पर अगर जो हुआ होगा तो वो अपडेट कर देगा। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो एच टी टी पी एस का ऑप्शन है, इसको ज़रूर आपको एनेबल कर देना है, अप्लाई कर देना है। एंड यहाँ पे एनेबल ऑटो, तो इसको कुछ भी नहीं करना है, इसको ऐसे ही रहने देना है। एंड इसको सिंपली आपको कंटिन्यू करना है। तो यहाँ पे आपको फिर से चेक नेम सर्वर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इसको भी कर देना है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट है, आपको एक ईमेल जाता है इनके तरफ से, अगर आपने नया अकाउंट क्रिएट किया तो ईमेल ज़रूर आपको एक्टिव कर लेना है। आपको एक्टिवेशन लिंक इन लोग भेजते हैं, तो आपको जो एक्टिवेशन लिंक है उसको क्लिक करके आपके अकाउंट को वेरीफाई कर लेना है। तो आपका जो एसएसएल है वो आपके इस वेबसाइट में लग जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी वेबसाइट में एसएसएल सर्टिफिकेट लग चुका है। तो इसी तरीके से आपको भी आपके वेबसाइट पे एसएसएल सर्टिफिकेट लगा लेना है। अभी हम सेटिंग करेंगे अपने पैनल की, ताकि हम अपने पैनल को आगे मार्केट में रन कर सकें। तो सबसे पहले आपको एडमिन पैनल लॉगिन करना है एंड यहाँ सेटिंग्स के ऑप्शन में आपको क्लिक करना है। सेटिंग्स के ऑप्शन में क्लिक करते ही कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। अगर आपको लोगो एंड फेविकॉन बनाना आता है तो आप बना के अपलोड कर लीजिए, अदरवाइज आपको ये चीज़ नहीं आता है बनाना तो आप simply on S M M panel dot in में जाके वहां से अपने वेबसाइट के लिए लोगो डिजाइन करवा सकते हैं। तो इसके लिए आपको सिंपली न्यू ऑर्डर पेज में आना है एंड हेल्पफुल सर्विस में लोगो डिजाइन सेलेक्ट करके ऑर्डर कर देना है आपके डोमेन नेम के साथ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा ऑर्डर प्लेस हो चुका है, ये हमको एक से डेढ़ घंटे के अंदर मिल जाएगा। देन हम अपने वेबसाइट में इसको अपडेट कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो लोगो वाला अगर आपको बनाना आता है तो आप बना के अपलोड कर लेना। यहाँ पे सेकंड आ जाता है मेंटेनेंस मोड। अगर आपका कोई भी अपडेट वर्क या सर्विस वगैरह आप अपडेट कर रहे हो पैनल में और चाहते हो कि क्लाइंट लॉग इन ना करे तो आप मेंटेनेंस मोड का यूज कर सकते हो। थर्ड यहाँ पे आपका जाता है पैनल नेम। तो यहाँ पे आपको आपका पैनल का नेम यहाँ पे पूरा का पूरा अपडेट कर लेना है। कोई भी मतलब दूसरा नेम डाला होता है तो आपको रिप्लेस कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमने अपना पैनल का नाम डाल दिया है। इसके बाद आ जाता है साइट करेंसी। तो उस करेंसी में आपको रिकमेंडेड करूंगा कि आईएनआर रखें, क्योंकि ये स्क्रिप्ट जो है आईएनआर पे ज्यादा कंफर्टेबल है एंड इसमें ज्यादातर पेमेंट इंडियन है। उसके बाद आपको यहाँ पे आता है रिकैप्चा ऑप्शन। तो अगर आप चाहो तो लॉग इन एंड रजिस्ट्रेशन पेज में रिकैप्चा सिक्योरिटी दे सकते हो, ज़्यादा जरूरी नहीं है। अगर आप ये देते हो तो थोड़ा इरिटेट होते हैं लोग एंड लॉग इन रजिस्ट्रेशन में प्रॉब्लम होता है, तो आप नॉर्मल उसको ऐसा ही रहने दें। यहाँ पे आपको क्लाइंट स्टेटस का ऑप्शन मिल जाता है। आप चाहो तो bronze, silver, gold and dealer वाला जो भी आप जो भी स्पेंडिंग होता है वो आप यहाँ पे सेट कर सकते हो। उस स्पेंडिंग के हिसाब से उनको वो स्टेटस दिखाएगा कि उनका अकाउंट किस लेवल पे है। उसके बाद यहाँ पे फॉरगेट पासवर्ड का आपका ये मोबाइल वाला, इसको पैसे भी रहने देना है एंड यहाँ पे इसको एक्टिव कर देना है। उसके बाद आपका यहाँ पे बाकी जो भी ऑप्शन है बाय डिफॉल्ट जो भी सेटिंग्स यहाँ पे हुई है उसको आपको ऐसे ही रहने देना है।
एंड यहाँ पे आप नीचे आएंगे तो आपको देखने को मिलेगा हेडर कोड। यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ स्पीड का, ये आप सेटअप कर लेना। बाकी यहाँ पे जो भी हेडर कोड है, फुटर कोड है, ये भी आप सेटअप कर लेना। ये सब एकदम ईजी है। इसके बारे में भी आपको अगर कुछ समझ में नहीं आता है या कुछ प्रॉब्लम होता है तो आप कमेंट कर देना, मैं पर्टिकुलर और भी वीडियोस उसके ऊपर बनाने वाला हूँ, तो उसमें आपको ये चीज़ें मेंशन कर दूंगा, ठीक है। तो जैसे जैसे मैंने यहाँ पे सेटिंग्स करते आ रहा हूँ एंड सेव करते आ रहा हूँ, तो इसी तरीके से आपको भी करते जाना है। जो भी आपका डिस्क्रिप्शन है, जो भी आपके साइट का कीवर्ड वगैरह है, वो सारा कुछ आपको यहाँ पे कर लेना है। तो ये आपके गूगल में पूरा का पूरा शो करने वाला है। तो एकदम ध्यान से एंड बहुत प्रॉपर तरीके से करना, बहुत सारी वेबसाइट्स को रिसर्च कर लेना कि कौन किस टाइप का कीवर्ड वगैरह यूज कर रहा है। Then आप भी अपने पैनल में उसी तरीके के कीवर्ड यहाँ पे यूज करो ताकि आपके एसईओ में और भी जल्दी जो है आपका पैनल रैंक करे। यहाँ पे आप देख सकते हो पेज सेटिंग्स, तो आपका जो टर्म्स वाला है उसको आप यहाँ से एडिट कर सकते हो। टर्म्स में पहले से आपको यहाँ पे सारे के सारे टर्म्स लिखे हुए हैं, सिंपली आपको यहाँ पे कुछ वर्ड्स रिप्लेस करने होंगे। इसके बाद आपको पेमेंट सेटिंग्स कर लेना है, जो भी पेमेंट मेथड्स आपके पास अवेलेबल हो यहाँ पे आप उनको सेटअप कर सकते हैं। इन फ्यूचर आपको और भी बहुत सारे पेमेंट मेथड्स में देखने को मिल जाएंगे अपडेट्स में। अभी फिलहाल इसमें कुछ गिनती के ही दिए गए हैं, जैसे कि Perfect Money, Paytm and Paytm QR वगैरह। तो आप पेटीएम क्यूआर का बहुत अच्छे से यूज कर सकते हैं, आपको कोई भी इसमें उसके लिए अलग से बिजनेस रजिस्ट्रेशन की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपको अगर ऑटो वाला यूज करना है, जो कि पेटीएम ऑटो होता है, डायरेक्ट पेमेंट डाल के पेमेंट ऐड हो जाता है। लेकिन क्यूआर वाले में क्या होता है, आपका क्लाइंट आपका क्यूआर स्कैन करके पे करता है, then वो ऑर्डर आईडी डालता है एंड अमाउंट डालता है, तो वो भी ऑटोमेटिकली ऐड होता है। तो आप सिंपली मर्चेंट आईडी से ही काम कर सकते हो अगर आपके पास ऑटो वाला एनेबल्ड नहीं हो रहा है तो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे पेटीएम क्यूआर वाले में सेटिंग्स में करेंगे तो यहाँ पे मर्चेंट आईडी डाल दिया एंड यहाँ पे पेटीएम क्यूआर इमेज लिंक, तो यहाँ पे आपको जो भी पेटीएम का क्यूआर है आपको बिजनेस ऐप से मिल जाएगा इस टाइप का। तो सिंपली इसी इमेज को आपको यहाँ पे डालना होता है। तो ये इमेज आप कैसे यूआरएल बना सकते हो, मतलब इमेज का कैसे आप पीएनजी फॉर्मेट का यूआरएल बना सकते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इमेजिगर डॉट कॉम, तो इस वेबसाइट में आके अपलोड इमेजेस में क्लिक करना है एंड ये पे जो भी आपका इमेज है उसको यहाँ पे ड्रैग ड्रॉप कर सकते हो या तो डायरेक्टली गैलरी से सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे हमने सिलेक्ट कर लिया है एंड जो हमारा क्यूआर है वो अपलोड हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जब ग्रीन नोटिफिकेशन दिखा दे सक्सेसफुली, then इसको आपको राइट क्लिक करके ओपन कर लेना, तो आपको ये इमेज का यूआरएल मिल जाएगा। तो हम इसको रिप्लेस कर देंगे। यहाँ पे सिंपली आपको जीरो रखना है, कोई भी आपको एक्स्ट्रा चार्जेस वगैरह नहीं लेना है क्योंकि आपको भी क्यूआर में कोई चार्ज नहीं लगना है। इसको अपडेट कर देंगे तो हमारा जो क्यूआर ऑप्शन है वो एकदम एनेबल हो चुका है। एंड मैं आपको यूजर की तरफ से भी जाके दिखा देता हूँ एड फंड्स। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा जो पेटीएम, पेटीएम क्यूआर का ऑप्शन है वो यहाँ पे ऐड हो चुका है। एंड ये पेटीएम क्यूआर ही नहीं, इसमें किसी भी यूपीआई एंड किसी भी ऐप से पेमेंट कोई भी आपका यूजर कर सकता है, आपका क्लाइंट कर सकता है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस और भी देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि यहाँ पे पेमेंट सेटिंग्स का, सॉरी पेमेंट बोनस का, तो पेमेंट बोनस आप ऐड कर सकते हो। जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बताया कि आप पेमेंट बोनस वगैरह डाल सकते हो। वन थाउजेंड में टेन परसेंट दे दो तो आपके जो क्लाइंट है अगर वन थाउजेंड रुपीज़ ऐड करते हैं तो उनको टेन परसेंट एक्स्ट्रा मिलेगा, मतलब कि हंड्रेड रुपीज़ एक्स्ट्रा उनको मिलेगा वन थाउजेंड रुपीज़ में, ठीक है। तो ये एक ऑफर है, आप अगर ऐसा करते हो तो बहुत बेनिफिट भी है। अगर आप इस टाइप से कूपन और बोनस वगैरह देते हो तो आपके क्लाइंट भी बहुत अच्छे बन जाएंगे एंड बहुत अच्छा सारा सर्विस भी यूज़ वो करेंगे। तो यहाँ पे आप API Provider देख सकते हो। अगर आप किसी भी API Provider का सर्विस यूज़ करना चाहते हो तो सिंपली यहाँ पे प्रोवाइडर नेम, URL, की एंड जो भी उसका करेंसी है वो सिलेक्ट करके यहाँ पे API ऐड कर सकते हो। फिलहाल के लिए हमारा ऑलरेडी एक API लगा हुआ है वहाँ पे। यहाँ पे आप देख सकते हो थीम एडिटर, थीम एडिटर में आप जो भी थीम्स यहाँ पे देख सकते हो, इसको हम एक्टिव करते हैं तो यहाँ पे इसका थीम चेंज हो जाएगा। तो ये जो डिफ़ॉल्ट था उसको हम हटा दिए, यहाँ पे रेड कलर का थीम आ गया। अभी ब्लू वाला एक्टिव करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो, इसको रिफ्रेश करते हैं तो ये ब्लू वाला भी हो जाएगा, ठीक है। तो इसी टाइप से बहुत सारे थीम्स इसमें अवेलेबल हैं और भी थीम आगे आने वाले हैं, तो टेंशन की बात नहीं है, वो एकदम आपको फ्री में मिलेंगे। वन टाइम आप पेमेंट कर रहे हो, इसके अपडेट्स बहुत सारे आपको फ्री में मिलने वाले हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये बहुत सिंपल सिंपल वाले आप ओपन कर सकते हो। प्लस ये क्लासिक वाले में आप अलग से बाईस जो है थीम अवेलेबल है, जो कि आप यहाँ सेटिंग्स, जनरल सेटिंग्स से कर सकते हो अलग अलग। यहाँ पे हमने सुपर हीरो सेट किया, रिफ्रेश किया एंड यहाँ पे देखिए ये अलग आ गया। तो इसी तरीके से बहुत सारे थीम्स हैं, इसमें आप चेंजिंग कर सकते हो। फिलहाल हम डिफॉल्ट वाला ही लगा लेते हैं इसमें। सो इसी तरीके से आप कर सकते हो। प्लस आपको इन थीम को अगर एडिट करना है तो वो तो मैं आपको आगे सिखाऊंगा ही, वीडियोस बनाऊंगा पर्टिकुलर कि कैसे आपको HTML वगैरह एडिट करना है, कैसे इसको डिजाइनिंग वगैरह चेंज करना है, वो सारा कुछ मैं वीडियो बनाने वाला हूँ। तो ये बहुत ईजी पैनल का स्क्रिप्ट है, मतलब आपको सी पैनल बिना लॉगिन किए भी आप इधर ही से एडिट कर सकते हो बहुत आसान तरीके से। यहाँ पे आपको चाइल्ड पैनल का ऑप्शन मिल जाएगा, जिसमें आप अपने नेम सर्वर्स डाल सकते हो, अमाउंट डाल सकते हो कि कितने में आपको चाइल्ड पैनल सेल करना है। तो यहाँ पे आप इसको अपडेट कर सकते हो सिंपली। ओके, सो यहाँ तक आपका काम ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। अभी आपको API Provider and service कैसे ऐड करना है वो मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो API Provider पहले से एक ऐड है हमारे पास। अगर आप चाहते हो कि किसी और का API ऐड करना है तो यहाँ पे आप सिंपली API Provider का नाम डाल दो, स्टैंडर्ड सेलेक्ट कर लो, API URL की एंड इसका जो लिमिट है उसको जीरो रखो, कोई इशू नहीं है। एंड जो भी इसका अगर INR रहता है आपके API Provider का तो INR रखो, अदरवाइज उसको USD करना, नहीं तो आप जब सर्विस ऐड करोगे तो आपका कन्वर्ट नहीं होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इतना काम हो गया। तो हमारा जो पहले से एक API Provider है तो इसी की सर्विस हम इंपोर्ट करके आपको दिखाएंगे। तो यहाँ पे सोशल कार्ड की कुछ सर्विस यहाँ पे पहले से ऐड है, तो अभी हम इधर पे इंपोर्ट सर्विस में क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ इस तरीके का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो सिंपली आपका आपके API को सिलेक्ट कर लेना है एंड नेक्स्ट स्टेप क्लिक कर देना है। तो नेक्स्ट स्टेप क्लिक करते ही आपको इस साइट की सारी की सारी जो सर्विस है वो अवेलेबल यहाँ पे हो जाएगी। तो आपको सिंपली सिलेक्ट ऑल भी करके ऐड कर सकते हो, अदरवाइज आप चाहते हो कि किसी किसी कैटेगरी से कोई मतलब गिनती की सर्विस आप रखना चाहते हो कि बेस्ट बेस्ट सर्विस आपको कलेक्ट करना है तो आप वो भी कर सकते हो कि सिंगल सिंगल सर्विस आप सिलेक्ट कर लो, देन उसका जो अमाउंट है वो भी आप हाई परसेंटेज रख सकते हो, लो परसेंटेज रख सकते हो, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। तो यहाँ पे इकट्ठा ऐड करने के लिए रिकमेंडेड नहीं दूंगा मैं, आप एक एक कैटेगरी सेलेक्ट करो, देन उसका अलग अलग परसेंटेज रखो तो आपको भी अच्छा खासा प्रॉफिट हो जाएगा। तो जैसे कि हमने यहाँ पे दो कैटेगरीज के दो दो करके सर्विस सेलेक्ट किए हैं। अभी यहाँ पे हम सिंपली परसेंटेज डाल देंगे जो हमको प्रॉफिट करना है। तो यहाँ पे हम दस परसेंट बीस परसेंट डाल देंगे एंड ऐड सर्विस में क्लिक करेंगे।
तो ऐड सर्विस में क्लिक करते ही आपका जो सर्विस है वो ऑटोमेटिकली आपके उसमें ऐड हो जाएगा, प्लस कैटेगरी के साथ, अगर कैटेगरी नहीं भी बना है तो भी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये लास्ट वाला कैटेगरी अभी आया है, यहाँ पे हम इसको ओपन करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो वो सर्विस यहाँ पे ऐड हो चुकी है। अगर आपको सर्विस को सिंगली एडिट करना हो, अगर आप चाहते हो कि एक सर्विस का आपको प्राइस बढ़ाना है या डिस्क्रिप्शन एडिट करना है, तो आप सिंपली यहाँ पे एडिट में क्लिक करके यहाँ पे इसकी सारी की सारी डिटेल्स को एडिट कर सकते हो, चाहे वो टाइटल हो, डिस्क्रिप्शन हो या फिर प्राइस या मिनिमम मैक्सिमम। तो यहाँ पे आप सारी कुछ अपडेट कर सकते हो। यहाँ पे सिंपली अपडेट सेटिंग कर देंगे। ओके, सो यहाँ तक आपका ऑलमोस्ट कंप्लीट। इसी तरीके से आपको सारी की सारी सर्विस ऐड करनी है। अभी आप कैटेगरी भी ऐड कर सकते हो, सर्विस भी डायरेक्टली ऐड कर सकते हो। अभी जैसे कि आप ये कैटेगरी देख रहे हो, यहाँ पे सर्विस में आपको जाकर दिखाता हूँ। यहाँ पे अभी कोई भी आइकन्स नहीं लगे हैं, लेकिन इसमें एक स्पेशल ऑप्शन है कि आप इसमें आइकन्स भी लगा सकते हो। सिंपली कैटेगरी को एडिट करके यहाँ पे आपका जो भी आइकन का नेम रखना है, जैसे कि इंस्टाग्राम का सर्विस है तो हम यहाँ पे इंस्टाग्राम डालेंगे। एंड यहाँ पे रिफिलेबल ये वाला ऑप्शन भी आपको बताना ज़रूरी है, मैं आपको बताता हूँ। तो ये जो रिफिल वाला है, इसको भी अगर आपका कैटेगरी रिफिल वाला होता है तो रिफिल ज़रूर ट्रू कर देना, अदरवाइज आपको रिफिल बटन नहीं शो करेगा आपके क्लाइंट को, ठीक है। तो इसी तरीके से आपको सारे कैटेगरीज को कर लेना है। यहाँ पे अभी रिफ्रेश किया तो आप देख लीजिए आइकन यहाँ पे आ चुका है इंस्टाग्राम का। तो इसी तरीके से आपको जितने भी कैटेगरीज हो, यूट्यूब हो तो यूट्यूब डालना, ट्विटर हो तो ट्विटर डालना। तो इसी तरीके से आपके सारे के सारे आइकन्स वहाँ पे शो करने लगेंगे, तो और भी अच्छा फील होगा और आपके जो क्लाइंट्स होंगे उनको समझने में भी आसानी होगा कि कौन सा कैटेगरी किस चीज़ के लिए है, ठीक है। तो इसी तरीके से आपको सारी की सारी सर्विस ऐड कर लेनी है, जो भी आपका एक कलेक्शन बना लेना है अच्छे से, ताकि आपके क्लाइंट्स को भी समझने में आसानी हो। बाकी पैनल तो एकदम आसान है ताकि आपका क्लाइंट जो है अच्छे से समझ के उसमें से ऑर्डर कर पाए। तो यहाँ तक जो भी सेटिंग्स आपका कंप्लीट हो जाता है, अब आपको ऐड करना है क्रॉन जॉब्स। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके ऑर्डर्स के स्टेटस अपडेट करने के लिए या ऑर्डर सेंड करने के लिए। ऑर्डर तो बेसिकली विदाउट क्रॉन जॉब्स लगा के भी सेंड हो जाएगा आपके API Provider में, लेकिन जो उसका स्टेटस है उसको अपडेट करने के लिए आपको क्रॉन जॉब्स लगाना ही होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमारे सी पैनल में आ जाना है एंड यहाँ पे सिंपली जो भी क्रॉन जॉब्स आपको दिए गए हैं जिस तरीके से उसको इधर पे ऐड करना है। कैसे ऐड करना है मैं आपको बताता हूँ। सिंपली नीचे आना है एंड यहाँ पे आपको क्रॉन जॉब्स का ऑप्शन मिल जाएगा एडवांस वाले टैब में। तो क्रॉन जॉब्स में आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको बहुत ही अच्छे से इसको कॉपी पेस्ट करना है, कोई भी एक मिस्टेक करोगे या एक स्पेस डाल दोगे तो आपका वो क्रॉन जॉब काम नहीं करेगा। तो यहाँ पे हम ये वाला कॉपी कर लेते हैं, सिंपली कॉपी एंड यहाँ पे आपको जो भी टाइम दिया गया है उस टाइम के मुताबिक आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे हमने सिलेक्ट कर लिया, ओके। एंड यहाँ पे नीचे आके इसको पेस्ट कमांड में एंड यहाँ पे ऐड न्यू क्रॉन जॉब। तो ये एक, एक मैंने ऐड किया और इसी तरीके से आपको सारे के सारे क्रॉन जॉब्स जो भी आपको लगता है कि ये ज़रूरी है, जो भी रिकमेंडेड है, उनको आप यहाँ पे ऐड कर लें। तो यहाँ पे हमने तीन क्रॉन जॉब्स ऐड कर लिए जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है पैनल को रन रखने के लिए।
तो यहाँ पे हमने सेट कर लिए, यहाँ तक हमारा काम पूरा का पूरा डन हो चुका है। तो क्रॉन जॉब्स ऐड हो जाने के बाद आपका काम ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया। अब रह गया है तो गूगल का एसईओ। तो गूगल का एसईओ ऑलरेडी मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, लिंक डिस्क्रिप्शन में, उसको भी आप चेकआउट कर लेना। तो साइट को कैसे एसईओ करना है वो भी आपको वहाँ पे समझ में आ जाएगा, ठीक है। अगर नहीं आता है तो आप बता सकते हो, मैं अलग से पर्टिकुलर एक वीडियो बना दूंगा। पहली बार इस चैनल में इतनी लॉन्ग एक वीडियो बनाई गई है और बहुत मेहनत लगा है, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया और समझ में भी आया। तो समझ में आया हो तो कमेंट ज़रूर कर देना कि कैसा लगा ये वीडियो। एंड चैनल पे पहली बार आ रहे हो या फिर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना, ताकि ऐसे ही और भी वीडियोस के अपडेट्स आपको मिलते रहें। तो दोस्तों मिलता हूँ एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।